पाक से मंगवाए हथियार, निशाने पर हिंदू नेता, गुजरात से मौलाना गिरफ्तार, निकला पाकिस्तानी कनेक्शन। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। अब वक्त हो चला है ऐसे मुद्दों पर विस्तार से बात करने का जो जनता, राज्य, देश और पूरी दुनिया पर असर डालते हैं। देश के बड़े हिंदूवादी नेताओं की हत्या का प्लान बनाने के आरोप में एक मौलाना को पुलिस ने धर दबोचा है, गिरफ्तार किया है। जहां मौलाना के mobile phone से ऐसे ऐसे खुलासे हुए जिसे अफसरों के भी होश उड़ गए हैं। साथ ही साथ मौलाना के तार पाकिस्तान से भी जुड़ रहे हैं। तो आज बात होगी मौलाना की, बात होगी मौलाना के प्लान की। तो चलिए शुरू करते हैं। देश के बड़े हिंदूवादी नेताओं की हत्या की साजिश रचने के आरोप में Surat Crime Branch की पुलिस ने एक मौलाना को गिरफ्तार किया है। इस मौलाना की पहचान 27 साल के सोहेल अबू बकर तिमोल के रूप में हुई है। तिमोल पर एक हिंदू संगठन के नेता की हत्या के साथ साथ सुदर्शन टेलीविजन चैनल के मुख्य संपादक तेलंगाना के बीजेपी विधायक राजा सिंह और बीजेपी की पूर्व प्रवक्ता नूपुर शर्मा की धमकी देने और हत्या की साजिश रचने के आरोप लगे हैं। आरोपी पाकिस्तान और नेपाल में स्थित अपने आकाओं के साथ मिलकर प्लान कर रहा था, जहां से हिंदू सनातन संघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपदेश राणा की हत्या के लिए पाकिस्तान और नेपाल के लोगों के साथ मिलकर एक करोड़ रुपए की सुपारी देने और पाकिस्तान से हथियार खरीदने की साजिश रचते पाया गया। दरअसल सूरत के गोडादरा के साई सृष्टि बिल्डिंग के सनातन संघ एनजीओ से जुड़े उपदेश राणा यहाँ रहते हैं। उपदेश राणा को इसी साल 4 जनवरी की रात करीब साढ़े दस बजकर एक अज्ञात मोबाइल नंबर से कॉल आया। फोन पर अज्ञात शख्स ने कहा कि उपदेश तो सूरत में किस जगह छिपा हुआ है, अपना पता खुद ही बोल दे, नहीं बताएगा तो तेरे को ढूंढ ही लेंगे, हमारा पूरा ग्रुप सूरत आ गया है, तेरी गर्दन उठाकर ले जाएंगे। वहीं धमकी मिलने के बाद गोडादरा थाने में उपदेश ने अज्ञात व्यक्ति के खिलाफ एक शिकायत दर्ज कराई। क्राइम ब्रांच की टीम ने जब इस पूरे मामले की जांच करनी शुरू की तो सोहेल अबू बकर का नाम सामने आया, जहां सूरत सिटी क्राइम ब्रांच को सूचना मिली थी कि एक व्यक्ति की हरकत देश विरोधी है और इसीलिए उस पर नजर रखी जा रही है, निगरानी रखी जा रही है। उसे सूरत के चौक बाजार इलाके से फिर हिरासत में लिया गया और उसके मोबाइल की जांच की गई। वो नेपाल और पाकिस्तान के लोगों से बातचीत कर रहा था। उनकी योजना पहले एक हिंदू संगठन के नेता को निशाना बनाने की थी। आरोपी को पाकिस्तान और नेपाल के उसके आकाओं द्वारा लाओस में एक सिम कार्ड भी उपलब्ध कराया गया था। बताया जा रहा है कि आरोपी से पूछताछ में ये बात सामने आई है कि उसने पाकिस्तान और दूसरे देशों के वर्चुअल मोबाइल नंबरों से फोन किया था। इसमें पाकिस्तान से हथियार मंगवाने की बात कही गई थी, जहां उपदेश राणा को मारने के लिए पाकिस्तान से हथियार भी मंगवा लिए गए थे और ये हथियार जल्द ही भारत आने वाले थे। वो घटना को अंजाम दे पाता उससे पहले ही क्राइम ब्रांच ने मौलाना मौलवी को गिरफ्तार कर लिया। मौलवी के निशाने पर उपदेश राणा के अलावा हैदराबाद के हिंदू नेता राजा सिंह, नूपुर शर्मा और एक टीवी चैनल के संपादक भी थे। इस गिरफ्तारी को लेकर सूरत के Police Commissioner Anupam Singh Gehlot ने बताया कि मौलाना के mobile phone से पुलिस को कई अहम जानकारी मिली है। जांच में पता चला है कि आरोपी मौलाना देश के बड़े हिंदू नेताओं पर हमले और हत्या की साजिश बना रहा था। उन्होंने कहा कि गिरफ्तार आरोपी दुश्मन देश से भी संपर्क रख रहा था और देश में अराजकता फैलाने की पूरी कोशिश कर रहा था। उसे हिरासत में लेने के बाद हमें उसके mobile phone में कई आपत्तिजनक सामग्री मिली, जिसमें उपदेश राणा की हत्या के लिए एक करोड़ रुपए की पेशकश भी शामिल थी। इसके लिए वो पाकिस्तान और नेपाल के व्यक्तियों नंबरों से लगातार संपर्क में था। मौलवी को सूरत के चौक बाजार इलाके से गिरफ्तार किया गया है। आपको बता दें कि आरोपी सूरत के कामरेज इलाके के कठोर गांव का रहने वाला है। आरोपी धागे की फैक्ट्री में एक मैनेजर के तौर पर काम करता है और गांव में छोटे बच्चों को धार्मिक शिक्षा देता है। जब उसको हिरासत में लेकर पूछताछ की गई और उसके mobile phone की जांच की गई तो कुछ ऐसी चैट्स और कॉल डिटेल मिली जो हैरान कर देने वाली थी, जहां आरोपी के mobile phone में सूरत के राष्ट्रीय सनातन धर्म के अध्यक्ष और हिंदूवादी नेता उपदेश राणा को मारने की प्लानिंग की चैट मिली। इसके अलावा हैदराबाद के बीजेपी विधायक राजा सिंह और नूपुर शर्मा को धमकी देने और उनको टारगेट करने की प्लानिंग आरोपी के mobile phone से मिली है। आरोपी के फोन से पाकिस्तान और नेपाल में कई बार कॉल किया गया है। पाकिस्तान में हथियार मंगवाने की बात की भी चैट का खुलासा हुआ। उसके फोन नंबर पर मिली तस्वीरें और अन्य विवरण से पता चला है कि वो आरोपी और सहयोगी सुदर्शन टीवी के प्रधान संपादक सुरेश चौहान के भारतीय जनता पार्टी भाजपा की पूर्व प्रवक्ता नूपुर शर्मा और हैदराबाद के विधायक राजा सिंह को निशाना बनाने और धमकी देने के बारे में एक सुरक्षित ऐप पर चर्चा कर रहे थे। इस उद्देश्य से वो धन एकत्र करने और हथियार खरीदने की साजिश रच रहे थे। वहीं आरोपी से प्रारंभिक पूछताछ में पता चला है कि डोगर और शहनाज नाम के दो व्यक्तियों से उनके संपर्क था, जिनके पाकिस्तान और नेपाल के फोन नंबर थे। क्राइम ब्रांच के मुताबिक करीब डेढ़ साल पहले दोनों लोगों ने सोशल मीडिया के जरिए पाकिस्तान और नेपाल के फोन नंबरों का आरोपियों से संपर्क किया था। उन्होंने दावा करके आरोपियों को उकसाया कि भारत में हिंदू संगठनों द्वारा नबी का मजाक उड़ाया गया, इसे ठीक करने की जरूरत है। वहीं मौलवी के पास से जो एक mobile phone बरामद किया गया है, इस mobile phone में किस तरह से अलग-अलग एप्लीकेशन का इस्तेमाल किया गया, पुलिस इसकी जांच कर रही है। पुलिस ये भी पता लगा रही है कि ये मौलवी दूसरे देशों के लोगों से किस भाषा में बात करता था। आरोपी ने सूरत के उपदेश को ढक्कन का नाम दिया था और वो इसी ढक्कन नाम से बातचीत करता था। किसी को शक ना हो और सोशल मीडिया के जरिए पकड़े ना जाएं, इसके लिए ये सभी लोग लूडो जैसे गेम खेलने के बहाने इकट्ठा होते थे, जिसमें चैटिंग की जा सकती थी। वो अपने समर्थकों से कोड वर्ड में बात करते थे। यहाँ मौलवी हिंदू नेताओं के बयान को लेकर लोगों को निशाना बनाता था। मौलवी ने पाकिस्तानी हैंडलर से एक हिंदू नेता को मारने के लिए एक करोड़ रुपए देने की बात भी कही थी। साथ ही साथ चैट्स में हिंदू समाज पार्टी के उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष कमलेश तिवारी की हत्या की भी चर्चा थी, जिनकी 18 अक्टूबर 2019 को लखनऊ में हत्या कर दी गई थी। राणा को धमकी दी गई थी कि उसकी भी हत्या कमलेश तिवारी की तरह ही की जाएगी। उपदेश राणा सूरत में एक एनजीओ चलाते हैं। उन्हीं की संस्था के कमलेश तिवारी की साल 2019 में लखनऊ में हत्या कर दी गई थी। इससे पहले किशन भरवाड़ हत्याकांड में भी उपदेश राणा को उनके बयान को लेकर धमकी मिल चुकी है। उपदेश राणा को एक्स श्रेणी की सुरक्षा दी गई है। वहीं आपको बता दें कि इससे पहले भी उपदेश राणा को पाकिस्तान के अलग-अलग देशों से जान से मारने की धमकियां मिल चुकी हैं। क्राइम ब्रांच ने कहा कि चैट रिकॉर्ड से पता चला है कि तिमोल चल रहे आम चुनाव के दौरान सांप्रदायिक सद्भाव को बिगाड़ने के लिए जल्द ही राणा को मारना चाहता था। सूरत पुलिस ये पता लगाने के लिए अन्य एजेंसियों की मदद ले रही है कि क्या उसके मन में और भी टारगेट थे। साथ ही मौलवी दो समुदाय के बीच सांप्रदायिक दुश्मनी फैलाने के इरादे से अपने ग्रुप में सोशल मीडिया के माध्यम से भारत के राष्ट्रीय ध्वज की तस्वीरों के साथ छेड़छाड़ करता था और हिंदू धर्म के बारे में पोस्ट या वीडियो पर अश्लीलता का इस्तेमाल भी करता था। उसने अपने सोशल मीडिया ग्रुप में 6 दिसंबर को ब्लैक डे पर कमेंट की तस्वीरें और हिंदू देवी देवताओं की तस्वीरों को घिनौने तरीके से मॉर्फ करके पोस्ट किया था। उसने एक विदेशी हैंडलर से हथियार भी मंगवाए थे, जिसमें ये Maulana Pakistan, Vietnam, Indonesia, Kazakhstan और लाओस के साथ साथ कई देशों से लोगों के साथ संपर्क में था। उस पर भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ तिरपन ए, धर्म जाति पर आध्यात्मिक अपमान या हमले में शामिल होना, चार सौ सड़सठ, चार सौ अड़सठ और चार सौ इकहत्तर दस्तावेजों या इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड की जालसाजी से संबंधित और आपराधिक धारा एक सौ बीस बी साजिश, साथ ही सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया गया है। वहीं मौलाना के को लेकर कई सारे बड़े-बड़े खुलासे हुए हैं, जिसके बाद कई सारे सवाल भी उठ रहे हैं। आरोप ये भी है कि मौलवी भारत में किसी बड़ी घटना को अंजाम देने की साजिश रच रहा था। फिलहाल क्राइम ब्रांच की टीम उसे पूछताछ कर रही है। ऐसे में जांच में आगे कई सारे बड़े खुलासे होना तय है। स्पेशल स्टोरी में आज के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूँ। मैं लोगों के बीच रहता हूँ, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूँ।
पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूँ। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूँ। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV Uttar Pradesh.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।